आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Fill in the blanks with suitable word. यहाँ पे पूछा गया है कि करेक्ट वर्ड से फिल करने के लिए जो ब्लैंक है। क्वेश्चन है, as a result of nitrogen cycle the percentage of nitrogen in atmosphere remains more और लेस। जो नाइट्रोजन का परसेंटेज होता है अकॉर्डिंग टू नाइट्रोजन साइकिल, उसमें कितना परसेंटेज नाइट्रोजन जो है वो एटमॉस्फेयर में पाया जाता है। तो बेसिकली अगर हम लोग एटमॉस्फेयर में बात करें तो जो भी गैसेस पाए जाते हैं उनका हम कह सकते हैं कि मेजरिंग जो है वो कांस्टेंट रहता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग देखें तो फर्स्ट काइंड ऑफ गैस जो कि यहाँ पे नाइट्रोजन है, ये सबसे ज्यादा पाया जाता है इन आवर एनवायरनमेंट और वो होता है 78% और ये 78% जो है ये एकदम कांस्टेंट होता है, इसलिए ना ये मोर होगा ना ये लेस होगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कांस्टेंट। और ये चेंजेस जो है वो कभी भी देखने को नहीं पाए जाते। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो ऑक्सीजन का अमाउंट अगर एटमॉस्फेयर में चेक करें तो वो नियर अबाउट 21% का होता है। वहीं पे कार्बन डाइऑक्साइड का अगर हम लोग चेक करें तो वो हो जाता है 0.003% और अदर गैसेस जो हैं वो थोड़ा बहुत यहाँ पे हिस्सेदारी लेते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हिसाब से हम कह सकते हैं कि जो परसेंटेज होता है गैसेस का वो एकदम से कांस्टेंट होता है, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कांस्टेंट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।